ज्ञानियगी की इस अनोखी कक्षा में आपका स्वागत है। मैं हूँ आती। चलिए शुरू करते हैं आज का अध्याय। यूट्यूब अध्याय में वीडियो मेनेजर के अंतरकरत आज हम सीखेंगे सब्सक्रिप्शन्स और अनलेटिक्स। वीडियो एडिटर के बाद अगला जो ऑप्शन्स यहां पर हमारे सामने हैं वो है सब्सक्रिप्शन्स। वैसे किसी भी वीडियो को किस तरह से सब्सक्राइब किया जाएं यह हम आपको पहले भी बता चुके हैं। यहाँ पर भी आपको subscriptions दो जगह से मिल सकता है, एक तो यहाँ पर option है, इसके अलावा अगर आप इधर right में जाएंगे, तो यहाँ पर अगर आप click करते हैं, तो यह देखे, subscriptions का option यहाँ पर भी है, आप यहाँ से भी उसे ले सकते हैं. अब यहाँ पर हमारे पास जब option subscriptions है, इस पर हम click कर देएं, अब यह देखे, यहाँ पर यह अलग-अलग धेर सारे channels आपके सामने हैं, add channels, इसमें से आपको जो भी चाहिए, उस पर आप यहाँ subscribe पर click करके उस channel को subscribe कर सकते हैं, इसमें से आप choose कर लें कि कौन सा channel आपको अगर इसमें आपका पसंदीदा channel नहीं है, तो यहाँ पर option मिलता है load more, इसमें जाकर के और कई सारे channels आपके सामने speech पर आजाएंगे, उसमें से आप चुन सकते हैं, और उसके बाद भी हाना कि इसमें काफी समय लगेगा क्योंकि बहुत सारे channels हैं, और इसके बाद भी अग अगर आपको आपका पसंदीदा channel इसली नहीं मिल पा रहा है, तो सबसे आसान तरीका है, आप यहाँ पर जाकर के उसे सर्च कर लें, आपर सबसे पहले type करें, जो भी channel आप लेना चाहते हैं, माली जे हम जनाब इर्फान वजीर के द्वारा तयार की हुए videos जो हैं subscribe करना च यहाँ पर उनके द्वारा जो तयार की हुए videos हैं, खासतोर पर MS Word जो हम चाहते थे, वो यह यहाँ पर आ गए हैं, अब इसमें से जो भी video आप देखना चाहते हैं या लेना चाहते हैं, किसी भी एक video पर आप click कर दें, आपके सामने वो video खुल जाएगा, अब यह देखिए जिस तरह से हमने आपको पहले बताया था किसी वीडियो को subscribe करना, उसी तरह से यह देखिए, यहाँ पर यह सारे आपके सामने options आगए, like, dislike, add, to share, और यह हम जब उपर जाते हैं, आपको वीडियो के उपर ही subscribe का option मिलता है, आप यहाँ पर जाएं और इस पर click कर दें, और जैसा आपको पहले बताया था, आपको दो option मिलते हैं, जो भी option आप चाहते हैं, उसको select कर लें, दोनों को चाहते हैं, दोनों को select कर लें, और यह इस तरह से आपका यह channel subscribe हो जाएगा, YouTube के अंतरगत, वीडियो manager, वीडियो editor, subscriptions, यह सारा देखने सीखने के बाद, अब हम आते हैं, analytics पर, यह आपको बताएगा, आपने जो वीडियो upload किया है, यह आपको उसका analysis करके देता है, उसके बारे में अगर आपको कोई विवरंट चाहिए, तो वो आपको यहां से मिल सक इस पर क्लिक करें, जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहां पर ग्यान यग्य चैनल में पिछले 30 दिनों में, याने मार्च 12 से अपरिल 10 के बीच, इस पिछले एक मैने में क्या performance रहा, कितने views आए हैं, यह हमको यहां पर जानकारी मिलती है, इसके अलावा जो engagements हैं, कितनो को क्या पसंद आया है, किसने इसको शेयर किया है, कितनों का फिवरिट है, यह सारी जो चीज़ें हैं, वो आपको यहां मिल जाएंगी, जितने भी videos हमने upload किये हैं, उसमें से top 10 videos कौन से हैं, वो जानकारी यहां पर आपको मिल जाती है, कितने views उसके लिए आए हैं, यह भी कितनी है, उनका percentage क्या है, वो भी आपको मिल जाएगा, साथ ही top playback locations, आपको यहां पर पता चल जाएगी, कि YouTube watch page पर इसे कितने लोग देख रहे हैं, जैसे यहां पर यह दिया हुआ, 82.8% लोग इसे YouTube के जरिये देख रहे हैं, embedded player on other website के through 15.4% लोग देख रहे हैं, mobile devices से 1.9% इस तरह से जो भी analysis आपको अपने वीडियो के बारे में चाहिए, जो आपने upload किये हैं, तो वो आपको यहां पर मिल जाता है, यह पूरा overview है, और अगर आप separately कोई चीज़ देखना चाहते हैं, जैसे separately आपको views देखना हैं, तो आप views पर क्लिक कर दीजिए, तो यहां पर आ fix मिलेगा, अगर आपको कोई विशेश report देखना है, तो यहां की बज़ाए, आप उससे सीधे यहां से भी देख सकते हैं, जैसे अगर आपको performance के बारे में जानना है, तो आप सीधे अगर यहां पर क्लिक करेंगे, तो भी यह channel के बारे में आपको report मिल जाएगी, यहां पर आपको date range मिलती है, कि आपको अपने वीडियो का performance देखना है, जैसे यहां पर है पिछले एक महिने का, last 30 days का, अब यह अगर आपको केवल इस week का चाहिए, तो आप वो देख सकते हैं, आपको अगर पूरे महिने का चाहिए, या पूरे साल का चाहिए, जैसा आप चाहिए, वो देख सकते हैं, माली जै आपको पूरा last year में क्या performance रहा, या last 365 days में क्या performance रहा, यह देखना है, तो आप इस पर क्लिक कर दीजिए, और यह देखिए, पूरा आपको last 365 days याने April 12, 2011 से April 10, 2011 तक का यह report यहां पर मिल जाएगा, यूट्यूब अध्याय में, वीडियो मैनेजर के अंतरगरत आज हमने सीखा, सब्सक्रिप्शन्स और अनलेटिक्स,